नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है संजीवनी पूटी में उसके अपडेट मिलते रहेंगे तो आईए जानते हैं कि सिर्फ 15 रुपए में अपने हार्ट का इलाज अब पॉसिबल है क्या आपकी धमनियों में खून के ठक्के जमे हुए हैं या इनमें प्लाक जमा हुआ है प्लड प्रेशर बढ़ रहा है और बैट कॉलिस्ट्रॉल बढ़ रहा है या किनी कारणवश डॉक्टर ने आपको एंजियो प्लास्टी के लिए कह दिया है या फिर किसी भी तरह की दिन से जुड़ी समस्या है तो एक बार इस नुस्खे को जरूर आजमाएं इसके लिए अरजुन की छाल 100 ग्राम लेकर 500 मिली लीटर पानी में मिलाएं इसे गैस पर रखें और अच्छे से पकाएं जब ये पानी 200 मिली लीटर रह जाए तो इसका इस्तमाल आपको रोजाना सुभे सुभे 10 मिली लीटर की कॉंटिटी में करना है इससे खून में बढ़ा हुआ कॉलिस्टरॉल कम हो जाएगा खून के ठक्के साफ हो जाएंगे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में हो जाएगा और एंजियो प्लास्टी की नौबत नहीं आएगी अरजुन के सेवन से अलसर में भी लाब होता है इस काढ़े को अगर और भी असरदार बनाना चाहते हैं तो आप इसमें 10 ग्राम दालचीनी मिलाकर इसका काढ़ा बना ले अरजुन की चाल की चाय पीने से आप दिल से संबंदित समस्याओं को दूर कर सकते हैं अगर आपको अरजुन के पेड की चाल ना मिले तो आपको ये रामदेव बाबा की दुकान में जरूर बिल जाएगी 100 ग्राम 15 रुपे का पैकेट होता है अनेक रिदे रोगियों के लिए ये बहुत ही जादा लाबकारी है अरजुन की चाल का काढ़ा बनाने के लिए आप हमारा अगला वीडियो देख सकते हैं अरजुन को पैरलिसिस के मरीजों को भी दिया जाता है जिससे उनको बहुत लाब मिलता है इसके अलावा वेरिकोस बेंस में भी बहुत उप्योगी है अलसर के रोगियों के लिए भी ये काढ़ा बहुत ही जादा फायदे मन्थ है तो दोस्तों इसका इस्तमाल जरूर करें और हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर हमें जरूर बताएं कि आपको इसका कितना लाब मिला चुड़े रहें हमारे इस चैनल की साथ जिसका नाम है